सो गाइस, जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि लिंगिंग जियोयान को बचाने आया था और उसने यूनलेंग की बहुत पिटाई की। इससे यूनलेंग ने अपने ओल्ड सेक्ट मास्टर यूनशांग को वहां बुलाया, जो अब डू जोंग बन गया था। इसीलिए बोडोंग और लिंगिंग ने मिलकर यूनशांग से लड़ाई की, पर उससे जीत नहीं पाए। यूनशांग जियोयान को मारने वाला था, पर तभी heaven पाइथन मेडुसा में ट्रांसफॉर्म हो गया, जिससे सभी चौंक गए थे। फिर अब हमें दिखाया जाता है कि यूनशान मेडुसा से कहता है कि तुम उस बड़े सांप के रूप में थी, इसीलिए मुझे उसमें कुछ फेमिलियरिटी नजर आ रही थी और मैं देख रहा हूँ कि तुमने डुवांग यानी फाइट एम्परर के स्तर को पार कर लिया है और अब तुम डूजोंग बन गई हो। साथ ही अब तुम अपने स्वभाव के विपरीत एक इंसान की मदद करने को भी तैयार हो। मेडुसा कहती है कि मुझे इस लड़के की कोई परवाह नहीं है, भले ही ये जिंदा रहे या ना रहे, पर तुमने मेरे heaven स्लोविंग पाइथन को नुकसान पहुंचाया, इसीलिए मेरे पास बाहर आने के अलावा और कोई रास्ता नहीं था। यूशान कहता है कि अब तुम बाहर हो तो तुम्हारी आगे की क्या योजना है। मेडुसा कहती है कि मैं जियोयान को यहाँ से ले जाना चाहती हूँ। यून लेंग ओल्ड सेक्ट मास्टर से कहता है कि अगर आज जियोयान को यहाँ से ले जाने दिया तो निश्चित रूप से हमारी यूनलेंग सेक्ट की रेपुटेशन को ठेस पहुँचेगी। मेडुसा गुस्से में उस पर हमला करने लगती है, जिससे उस पर तेज ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा था। यूनशान ऐसा करने के लिए उसे मना करता है, पर मेडुसा नहीं रुकती। तो यूनशान मेडुसा से कहता है कि तुम जियोयान को अपने साथ ले जा सकती हो। यूनलेंग अपने ओल्ड मास्टर को ऐसा करने से मना करता है, पर यूनशान उसे शांत करवा देता है। मेडुसा वहां से जाने लगती है। यूनशान जियोयान से कहता है कि आज तुमने मेरे सेक्ट में बहुत परेशानी खड़ी की, पर आज जो हुआ वो पहली और आखिरी बार होना चाहिए। अगर भविष्य में तुमने फिर से मेरे सेक्ट को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि मेडुसा तुम्हारे साथ है और मैं तुम्हें इतनी आसानी से दूर नहीं जाने दूंगा। जियोयान उन्हें कहता है कि आप चिंता ना करें, आज जो कुछ भी हुआ वो एक बार के लिए काफी है। तो यूनशान उसे यहाँ से जाने को कहता है। जियोयान वहाँ से मेडुसा के साथ निकल जाता है। यूनशान अरीना में मौजूद सभी लोगों से माफी मांगता है कि आज मेरे जूनियर की वजह से आप सभी को ये तमाशा देखना पड़ा। जियालाओ कहते हैं कि आप क्यों मजाक कर रहे हो, इससे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। और अब सभी वहाँ से निकल जाते हैं। यूनलेंग यूनशान के पास आकर कहता है कि हम जियोयान को इतनी आसानी से दूर जाने नहीं दे सकते। यूनशान कहता है कि मैं भी यही चाहता था, पर मैं श्योर नहीं हूँ कि मैं मेडुसा के साथ लड़ाई में जीत पाऊंगा या नहीं, क्योंकि दो डुहांग भी उनके साथ थे। अगर आज मेरी उनसे लड़ाई हुई होती तो हमें भारी कीमत चुकानी पड़ सकती थी। यूनलेंग कहता है कि मोचेंग की हत्या जियोयान ने की होगी, क्योंकि वो इतने जोखिम के बाद भी सेक्ट में रहने के लिए तैयार नहीं हुआ। इसीलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें वुटन शहर जाकर जियोयान की जगह उसके पिता को पकड़कर यहाँ लाना चाहिए। यूनशान कहता है कि क्या जियो परिवार भी वुटन शहर से है, मेरा वह एक दूसरा काम भी है।
और वहाँ से निकल जाता है। तभी वहाँ यूनियन भी आ जाती है। उसे समझ नहीं आता कि सेठ की ऐसी हालत किसने की होगी। नालन रोते हुए अपने मास्टर के पास आती है तो यूनियन उसे पूछती है कि तुम्हें क्या हुआ। फिर हमें कुछ देर के बाद का सीन दिखाया जाता है जब जियोयान मेडुसा के साथ दूर जंगल में आ जाता है। बोडोंग और लिंगिंग भी उनके पीछे थे। मेडुसा को ये बात पता थी, इसीलिए वो उन्हें कहती है कि क्या तुम अब भी नहीं थके, तुम यहाँ से जा सकते हो। जियोयान बोडोंग से कहता है कि अब आप क्या करने की योजना बना रहे हो, एक साल पूरा हो चुका है और मैं आपके लिए स्पिरिचुअल रिकवरी पिल बनाने के लिए इंग्रेडिएंट को इकट्ठा नहीं कर पाया। बोडोंग कहते हैं कि अब तुम यूनलैंग सेट से मुक्त हो चुके हो और मुझे अब तुम्हारे पीछे आने की कोई जरूरत नहीं है। और रही बात स्पिरिचुअल रिकवरी पिल की, तो तुम उसे जब भी रिफाइन करो तो मेरे पास उसे इंपीरियल कैपिटल में ले आना, मैं मेटर फैमिली के साथ रहूंगा। अगर फिर कभी तुम्हें मेरी जरूरत पड़े तो तुम हमेशा मुझसे मिलने आ सकते हो। जियोयान उन्हें फिर से मदद करने के लिए thanks कहता हुआ बताता है कि मैं हमेशा आपकी मदद को याद रखूंगा। अगर आपको फ्यूचर में मुझसे कोई भी मदद चाहिए तो मैं जरूर आकर मदद करूंगा। बोडोंग जियोयान से मन ही मन में कहते हैं कि मुझे परवाह नहीं है कि मेडुसा के साथ तुम्हारा क्या रिश्ता है, पर तुम्हें उस पर नजर रखनी होगी। वो ऐसी औरत नहीं है जिस पर तुम भरोसा कर सको। ये कहकर वहाँ से निकल जाते हैं। लिंगिंग जियोयान के पास आकर कहते हैं कि तुम बहुत ही प्रतिभाशाली और बहादुर हो। जियोयान उन्हें कहता है कि मास्टर आप मेरी बहुत तारीफ करते हैं, मैं आप दोनों की सहायता के बिना इतने अच्छे से नहीं लड़ सकता था। लिंगिंग कहता है कि मुझे तुम्हारी ये विनम्रता और स्वभाव बहुत अच्छा लगता है। मेरा मिशन अब पूरा हो गया है, इसीलिए मैं वापस जा सकता हूँ। और वो जाते जाते जियोयान से कहते हैं कि ये डूक्यू कॉन्टिनेंट बहुत विशाल है, इसीलिए तुम्हें जल्द से जल्द मजबूत होने की जरूरत है। अगर तुम ऐसा नहीं करते हो तो तुम उस व्यक्ति के साथ नहीं रह पाओगे जिसके साथ तुम अपनी जिंदगी जीना चाहते हो। लिंगिंग जूनियर की बात कर रहे थे, पर जियोयान को कुछ समझ नहीं आता। और अब जियोयान मेडुसा को भी मदद के लिए thanks कहता है। मेडुसा से कहती है कि मैंने तुमसे जो पिल मांगी थी वो तुम मुझे कब दे रहे हो? अगर तुम सोल रिकवरी पिल को रिफाइन नहीं कर सकते तो तुम मेरे साथ बात करने के योग्य नहीं हो और मैं तुम्हें खत्म कर दूंगी। जियोयान कहता है कि एवन स्लोविंग पाइथन तुम्हें ऐसा करने नहीं देगा। मेडुसा कहती है कि वो अभी बहुत कमजोर है, वो तीन दिनों तक आराम करेगा। जियोयान कहता है कि मैं सोल रिकवरी पिल बनाने के लिए बहुत ही बेताब हूँ, पर इसे रिफाइन करना बहुत ही बोझिल और थका देने वाली प्रोसेस है। मेडुसा गुस्से में जियोयान को दर्द पहुंचाने लगती है। जियोयान कहता है कि अगर तुम सच में मुझे मारना चाहती हो तो क्या तुम्हें डर नहीं है कि एवन स्लोविंग पाइथन मेरे बचाव में जवाबी कार्रवाई करेगा? मेडुसा कहती है कि तुम हैंडसम होने के साथ साथ चतुर भी हो, इसीलिए हमें कुछ शर्त तय करनी होगी। जियोयान कहता है कि तीन साल में चाहे कुछ भी हो मैं तुम्हें सोल रिकवरी पिल को रिफाइन करके दूंगा, बदले में तुम्हें मुसीबत के वक्त मेरी मदद करने आना होगा। मेडुसा कहती है कि तीन साल तक तुम्हारी बॉडीगार्ड बनना इससे अच्छा है कि मैं तुम्हें मार दूं और heaven पाइथन को नाराज करूं। जियोयान डर जाता है। मेडुसा कहती है कि मैं तुम्हें एक साल का वक्त दूंगी और मैं तुम्हारे मदद करने के लिए केवल तभी बाहर आऊंगी जब तुम्हारा जीवन खतरे में होगा। अगर तुम एक साल बाद पिल को रिफाइन करने में कामयाब नहीं हुए तो तुम बहुत ज्यादा पछताओगे। जियोयान सोच में पड़ जाता है। मेडुसा पूछती है कि अब तुम कहाँ जाने की योजना बना रहे हो। जियोयान कहता है कि मैं पहले वुटन सिटी जाना चाहता हूँ और शायद इसके बाद में कुछ समय के लिए जियामा एम्पायर से बाहर रहूं। मेडुसा कहती है कि सब कुछ तुम पर डिपेंड करता है, पर तुम्हें अभी जल्दी से काम लेना चाहिए। वुटन सिटी के रास्ते में हम सोल रिकवरी पिल के इंग्रेडिएंट की तलाश करेंगे। जियोयान को न चाहते हुए भी उसकी बात माननी पड़ती है। जियोयान जूनर को याद करते हुए कहता है कि थ्री ईयर एग्रीमेंट पूरा हो चुका है। मुझे आशा है कि तुम जियानान एकेडमी में अच्छी ट्रेनिंग ले रही होगी, पर मुझे डर है कि तुम्हारी सुंदरता की वजह से तुम्हारे कई प्रेमी होंगे, पर तुम मेरा इंतजार करना। जियोयान अब मेडुसा के साथ निकल जाता है, पर वो मेडुसा से कहता है कि इससे पहले कि हम किसी दूसरे शहर में प्रवेश करें आपको नए कपड़े पहन लेने चाहिए, वरना लोग आपकी तरफ आकर्षित होंगे। रात में हमें यूनलेंग सेट का सीन दिखाया जाता है जहां यूनलेंग अपने साथियों के साथ जियोयान से बदला लेने के लिए प्लानिंग कर रहा था। वो कहता है कि आज का बदला मैं तुम्हारे परिवार के खून से लेकर रहूंगा और वहां से निकल जाता है। फिर हम अगले दिन का सीन देखते हैं जब जियोयान मेडुसा के साथ पास के राज्य में आता है। मेडुसा की सुंदरता देखकर सभी उसे घूर कर देख रहे थे। मेडुसा को इससे गुस्सा आने लगता है क्योंकि कोई उसे सम्मान नहीं दे रहा था, इसीलिए वो अपने पावर से सभी लोगों को अपने सामने झुका देती है। जियोयान ये देखकर मेडुसा के पास आकर कहता है कि हमें इंग्रेडिएंट की खोज करनी है, इसीलिए आपको लोगों को परेशान नहीं करना चाहिए। और अब वो दोनों वहां से निकल जाते हैं। रास्ते में जियोयान मेडुसा को बताता है कि अब हम जिस राज्य में जा रहे हैं वहां मैं पहले भी जा चुका हूँ और हमें वहां सोल रिकवरी पिल के लिए जो इंग्रेडिएंट चाहिए वो वहां नहीं मिलेंगे। रास्ते में जियोयान पर एक बीस्ट हमला कर देता है, पर जियोयान बहुत मुश्किल से उस बीस्ट को हराता है और महारानी को बताता है कि इस क्षेत्र में कोई इंग्रेडिएंट नहीं है। ऐसे ही कई दिनों तक वो अलग अलग जगहों पर इंग्रेडिएंट की तलाश करते हैं पर उन्हें कुछ नहीं मिलता। और अब तीन दिन गुजर जाते हैं, इसीलिए जियोयान मेडुसा से पूछता है कि क्या heaven पाइथन फिर से अपने रूप में नहीं आएगा। मेडुसा बताती है कि heaven स्लोइंग पाइथन और हमने डिसाइड किया कि जब तक वो आराम करता है बॉडी को मैं कंट्रोल करूंगी। जियोयान इससे और ज्यादा परेशान हो जाता है। अब वो दोनों एक दूसरे राज्य में पहुंचते हैं। जियोयान सोचता है कि सोल रिकवरी पिल के लिए इंग्रेडिएंट को ढूंढना बहुत मुश्किल है। मैंने अभी तक बहुत सारे एल्केमिस्ट स्टोर और शहरों में उस इंग्रेडिएंट की तलाश की पर मुझे कुछ नहीं मिला। जियोयान की नजर एक शू शॉप पर जाती है क्योंकि मेडुसा ने कोई भी शूज नहीं पहने हुए थे, इसीलिए उसे लगता है कि मेडुसा के लिए उस शॉप पर अच्छे शूज मिल सकते हैं। शॉप लेडी जियोयान से कहती है कि हमारे पास सबसे बेहतरीन शूज है, इनमें से तुम्हें कुछ ना कुछ जरूर पसंद आएगा।
मेडुसा भी वहां आ जाती है। मेडुसा वहां अपने लिए शूज देखने लग जाती है। शॉप लेडी जियोयान से कहती है कि तुम बहुत भाग्यशाली हो कि तुम्हें इतनी सुंदर पत्नी मिली। उसे लग रहा था कि मेडुसा जियोयान की वाइफ है। जियोयान उसे चुप करवाता हुआ कहता है कि मैं सिर्फ उसका एक नौकर हूँ। मेडुसा को वहाँ कोई भी शूज पसंद नहीं आते, इसीलिए वो गुस्सा हो जाती है। यह देखकर वो शॉपकीपर खास जूतों को बाहर निकालती है जो काफी ब्यूटीफुल थे। मेडुसा को शूज काफी पसंद आते हैं। शॉप लेडी बताती है कि ये शूज पूरे जियामा एम्पायर में केवल एक ही पीस है, आपको ये बहुत सूट करेंगे। जियोयान सोचता है कि ऐसी घमंडी और स्वार्थी महिला से कौन प्यार करना चाहेगा। मेडुसा उन शूज को पहन लेती है। तभी वहाँ एक आदमी अपनी गर्लफ्रेंड के लिए शूज लेने आता है और वो आते ही शॉप लेडी को धमकाने लगता है और उस आदमी की गर्लफ्रेंड को भी मेडुसा के शूज पसंद आ जाते हैं, इसीलिए उसे वो मांगने लगती है। जियोयान उसे कहता है कि मेरी महारानी को पसंद है, इसीलिए अब ये तुम्हारे नहीं हो सकते। इससे गुस्सा होकर वो आदमी जियोयान से फाइट करने लगता है। शॉप लेडी उन्हें लड़ने से मना करती है, पर इससे जियोयान का बैलेंस बिगड़ जाता है और वो मेडुसा के पीछे हाथ रख देता है। मेडुसा का नकाब भी इससे हट जाता है। वो आदमी मेडुसा की खूबसूरती देखकर उसकी तरफ आकर्षित होने लगता है। मेडुसा गुस्से में जियोयान को दूर फेंक देती है। इससे वो आदमी भी काफी डर जाता है और मेडुसा उन दोनों को पूरी तरह से खत्म कर देती है। जियोयान भी वापस बाहर निकल कर आता है। फिर हमें वुटन शहर का सीन दिखाया जाता है जहां यून लेंग अपने साथियों के साथ जियो परिवार पर हमला कर देता है और उनके पूरे गांव को बर्बाद करने लगता है। जियो परिवार के एल्डर उनसे लड़ने की कोशिश करते हैं, पर तभी वहां जान जियो आ जाते हैं और वो एल्डर से कहते हैं कि सभी को सुरक्षित रखने के लिए तुम्हारा जिंदा रहना जरूरी है, हमारा इन हमलावरों से कोई मुकाबला नहीं है। और उन्हें वहां से भागने को कहते हैं, पर यून लेंग के साथी उन्हें जाने से रोकते हैं। जान जियो यून लेंग को नहीं पहचान पाते क्योंकि उन्होंने अपना हुलिया बदला हुआ था और उससे पूछते हैं कि तुम मेरे लोगों को क्यों मार रहे हो, हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। यून लेंग कहता है कि क्या तुम जान जियो हो जो जियो परिवार का प्रोटेक्टर है। जान जियो हमें जवाब देते हैं तो यून लेंग तेजी से उन पर हमला करता हुआ कहता है कि मैं तुम्हें ढूंढ रहा था और जियोयान का गुस्सा उन पर निकालने लगता है। इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। गाइस अगर आप इसका नेक्स्ट पार्ट भी जल्दी देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching.